इलेक्ट्रोनिक वेकल संसार वरी ने राइज उदेशा अईले को ट्रेंड ने तेशा पेट्रोलियम प्रोड़क्ट बाटा चलने गाड़ी उन्दा इलेक्ट्रोनिक गाड़ी को आविस्कार धिरे अगाड़ी बहे पनी साइद लास्ट 10-15 बर्षा मात्र इलेक्ट्रोनिक गाड़ी उरे ये शरी बड़े राइको रा मत अप्पाला योटा इस्तो कथा बना चाहांचु जब नेपाल यो सबे ट्रेंड बंदा अगाड़ी थियो इस्तो टाइम जब कषफर्ण संग संसार के सबे अंदा देरे बैटरी पावर्ड पॉब्लिक ट्रांस्पोर्ट वेहकल थियो इस्तो टाइम जब संसार बर्खर जेरो कार्वन एमिशन र इलेक्रिक वेहकल को कल्पना गड़ दे थियो फोरे समय के निमती मात्र बहे पनी नेपाल को वाना था बिगेस्ट एक्स्पेरिमेंटल प्रोजेक्ट होयो यो कथा हो सफा टेंपो को अहिलेता आमी खासे सफा टेंपो को वारेमा सोच देनो तर एक टाइम इसले नेपाल को पबलिक ट्रांस्पोर्ट मा तहल काने मजाएको थियो 1990 मा जब पंचायत को अंतिय हों दे थियो प्राय मान से ले आपने प्राइवेट वेहिकल ओन गरना सकते ने थियो मेजरेटी ले पबलिक ट्रांस्पोर्ट में डिपेंड गर दे थियो नया इटा वटा अरु सुरू हो दे थियो नया सेमेंट फैक्टरी सुरू भाएको थियो गाड़ी को नम्मर एकदमें बढ़ दे थियो जसलियो गर्दा एकदमें पॉलिशन बढ़े को थियो 1980 देखी 1990 सम्मामा काटवांड़ू मा गाड़ी को नम्मर अल्मोस्ट डवाल बायरा 67,000 समपीश होए को थियो जसको मतलब काटवांड़ू मा एकदमें देरियो पॉलिशन हो दाई थियो अहीले को कंपारेजन मा तेख पॉलिशन कम होला तर 23,00,000 निम्थियो एकदमें मैसिब पॉलिशन थियो काटवांड़ू को जोन सांगरिला इमेज थियो चारेती रहा इमाले डाक्के को एकदमे सुन्दर बनने इमेज तो बिस्तारी अराउधी थियो रहा यो पोलुशन गरने गाड़ी और मद्ये सवेंदा फेमस से बिक्रम टेमपो बनने थियो डिजल बाटा चलने यो इंडेन टेमपो ले एती देरे दुआन निकाल थियो कि मान्चे अरले इसलाई इन्ने चीम्नी बन थि काटफान्डुमा बायको गाड़ी को जम्मा एक परसेंड गाड़ी यो बिक्रम टेमपो थियो और यसले काटफान्डुको 10 परसेंड बन्दा देरे पोलिशन क्रियेट गड़ थियो कुने-कुने ठाउको मान्चे अरले एती दिक्क लागी सब्येक थियो कीउने अरले बिक्रम टेमपो आमरे इरियामा आयो बने आमी डुंगा आंचो समयद बनेगा थिये र यसको रेस्पोंस मां 1992 बाट नेपाल सरकार ले नया बिक्रम टेमपो को रेजिस्टेशन ने रोकी दियो पुरानो बिक्रम टेमपो आरु चलना पायो तर अब नेपाल मा नया बिक्रम टेमपो आरु आउना बन्द बयो तर अब नया टेम्पो नया है पनी मांचेर ले गाड़ीता चाड़नू परछा तेसको निंदी के निके नया सोलूशन चे चाहियो र एही टाइम त्योवे लाको काटफांडू को डेपुट मेयर नरेंदर राज जोशी ले एदी सम्भब भायवेने यो प्रावलम लाए स्टडी मात्र नगरूम युटा गुरूप बनाए र इसको बारे माँ ठोश के गरूम बने र सला दिये र एसले गरदा एक जाना पीटर मोल्टन मने बिक्ति को एंट्री वायो पीटर मोल्टन काटफांडू युजीन सिटी कमिटी को चेर मन थिये काटफांडू र अमेरिका को ओरेगोन को युजीन सिटी ले 1970 में सिश्टर रिलेस्टिप बनाए का थिये र पीटर मोल्टन ले यो पोलुशन गरने टेम्पो लाए इलेक्ट्रिक मा सारे र दुट्रा समस्य एक चोटी समाधान गरूम बने र इसले गर्दा युटा युटा युएस बेस्ट एंजियो जी आराई ग्लोबल रिसोर्सेस इंस्टूट को फॉर्मेशिन भायो जसको काम ये बिक्रम टेम्पो अरलाई कसरी इलेक्ट्रिक बनाने मने स्टडी गरने थियो तर शुरू के फेज मा इलेक्ट्रिक टेम्पो को सट्टा एल्पीजी वाला टेम्पो पनी चलाउनों मने आवा जर्पनी उठेगो थियो र थाइलाईन्ड मात्ते इस्थाल को टेम्पो रूप पले देखिने यूज भाय रहे गो थियो तर थाइ मिनिस्ट्री ले एल्पीजी वाला टेम्पो रूको ठुलो रिक्स भायेको देरे चोटी एक्स्प्लोड भायेको केच चिजर्पनी चा तर शुरू डोनोर बाटा पनी पास लाख टॉलर फण्ड आये बछी दुई वर्षो के उटा एलाबरेट इलेक्ट्रिक ट्रास्पोर्टेशन प्रोग्राम ने सुरुवायो रो यो प्रोग्राम मा यूज एड ले पनी सपोर्ट गरे को थियो एती ठूलो पईशा आलो मा डोनर एजिंची अरकोनी आपने एक किसिम को स्वार्थ थियो यूएस को देरेवटा सिटी ले जेरो कार्वन एमिशन मा जाने वन्र डिकलेर गरेश है का थियो रो कैलिफोर्णिया लगाया दको सौर अर ले तो ईवी लाई इंप्लिमेंट गरने पनी प्लान में थियो तेसे ले काटफर्णों मा यो ईवी को प्रोजेक्ट सक्सेस्पूल भाय वने एसको एक्स्पिरेंस न डेटा आरू उनियर लापनी काम लागने वाला थियो जी आर आई ले सुरुमा बिक्रम टेम्पो लाए इलेक्ट्रिक मा सारने ट्राई गरेओ तरा बिक्रम टेम्पो को पाटपूर्जा को लाइफस्पैन ने आर्थस बर्षक उन्छा रा जी आर आई ले 1993 मा यो प्रोजेक्ट सुरु गरदा उनियर को आत्मा बहे को बिक्रम टेम्पो चार्पास बर्षक पुरानों वैसेग गतियो तेसे ले पुरारों टेम्पो ला यूज गरनों को सट्टा कॉम्प्लिटली नया गाडी ने मनोधा फाइदा देखियो नाश्नल प्रारिटी पायो गौवर्मेंटली इवी सेक्टर लाई नाश्नल प्रारिटी मा राखे संगे प्राइबेट सेक्टर बाटा पनी एसमा एकदमे रामरों इंट्रेस्ट बहयो बिक्रम टेम्पो को बन्दा सफा टेम्पो को अपरेटिंग कोस्ट आई बए पनी गौवब्मेंट ले सफा टेम्पो लाई 30% देरे भाडा लीना दिने बए पचि बिक्रम टेम्पो संग अब सफा टेम्पो ले पनी कम्पीट गरना सकतियो तेस्ते GRI ले Department of Transport Management समपनी कुरागर रूट अरक निम्ती पर्विशन लियो र अब सफा टेम्पो रोड मा चलना तयार थियो तर रोड मा सफा टेम्पो चला र बिजनस गरने काम GRI लिद गरने वाला थिये न तेस्क निम्ती के प्राइबेट कमपनी पिन चाहियो तेसे ले दुईटा कमपनी बने यो एवटा नेपाल एलेक्ट्रिक वेहकल इंडस्ट्री र अरको इलेक्ट्रिक वेहकल कमपनी बने र दुबे कमपनी ले यो एलेक्ट्रिक वेहकल अरको प्रफटी द राइड्स को निम्ती बीड गरे नेवी ले यो बीट जीतियो र नेपाल को पईलो प्राइबेट ईवी इंडस्ट्रीयो बनियो सफा टेम्पो रोड मा चलना त्यार थियो तर अजे पनी देरेवटा चुनो त्यारू बागी थियो किनेके इलेक्ट्री वेकल को निम्थी चाइने बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर ने तयार थिये न चार्जिंग स्टेशन को आवसेक्ता थियो बैटरी एक्सिन्स फैसलिटी को आवसेक्ता थियो इलेक्रोनिक वेकल को अफ्फरन्ट कोस्ट ने आयूंच र शफा टेम्पो र इसको इंफ्रास्रक्चर लाई सेल्फ सस्टनेल ओए मा लाने हो बने कम्ती मा 25 तेही तीसोडा सफा टेम्पो चलनू पर्च अन्य अन्मान गरिये गो थियो तोरा के डीजेल मा चलने टेम्पो र अरो गाड़े मा एडी राहे का मांची अरले यो सफा टेम्पो चाट लान्त तोरा जसे सफा टेम्पो कर्षफर्णु को रोड मा गुड़न थाले हो एसलिए अरो सबे कॉम्पिटिशन जीती दियो 1997 को सुरु मा जम्मा 15 ओटा सफा टेम्पो थियो तोरा बर्षण को एंड समापुक दा टोटल काट्फर्णु मा 35 ओडा सफा टेम्पो र चार ओडा चार्रिंग स्टेशन वाई सफा टेम्पो थियो 1997 मा अब नेपाल मा इलेक्ट्रोनिक वेहकल र सफा टेम्पो एज पाइलेट प्रोजेक्ट एवड एक्स्पेरिमेंट बन्दा पनी एज लेजिट्रेमेस्ट बिजनेस को रूप मा काम गरना साली सवगे को थियो एवटा मैनिफाक्ट्रिंग र मार्केट इंडस्ट्री पेनी बन्दी सवगे को थियो नेवी र एब कोले अब मैनिफाक्ट्रोर को रोल नीबावन थाली उने अरले सफा टेम्पो प्रोडूस करना थाली चार्जिंग स्टेशन को मातरे जीम्वार लीने बेगती ओरे पनी छुट्टे तरीका ले आये अब सबे को काम फरक फरक न थाली एक जानले मैनिफाक्ट्र गरने एक जानले चलावने र एक जानले इंफ्रास्ट्रक्चर एरने तर अरु सोलो इंडिविजल अंटरप्रेनर ले अब सफा टेम्पो कीन न थाले उन्हें एरले टेम्पो कीने र बाडामा अरुलाई चलावना दीने बैंक करेले पनी यो सफा टेम्पो ले ओडा रामरो प्रारेटी इंब्रेस्मेंट को रूप मेर न थाले इंब्रेमेंट फ्रेंडली बने पेचे उनियर को पोर्टफोलिय अबनी रामरो देखीन थियो तेसेले सक्केस अमा बैंक करू इलेक्रोनिक वेकल मा यो सफा टेम्पो मा पहिचा आलना त्यार वहे 1998 को एंड सम्माम मा एक से दस्वडा सफा टेम्पो र नव ओटा चार्जिंग स्टेशिन बहिशेए को थियो तरा सफा टेम्पो ले पॉब्लारिटी पाए संगे एसको विर्योद्ध मा आवाज अरपनी उठ्ण थालेओ बिसेश करी विक्रम टेम्पो को माली अरु बार्ट अली अनौठ हो सुनिंचे तरा सुरु मा सफा टेम्पो को भिर्योद्ध गर्नेमा बैली ट्राफिक पुलिस के अफिसर अरु पनि थिये देरे दाना ट्राफिक पुलिस अरे ले आफनो परिवार को नाम मा त्यो बिक्रम टेम्पो र अरु गाड़ी अरु रेजिस्टर गरे का थिये रा उनियर ले बेला बेला मा सफार टेम्पो को चाला गरला दुखा दी राखते तेस्ते युटा कटना 1998 को अक्टोबर मा बयो जस्मा बैली ट्राफिक पुलिस ले युटा सफार टेम्पो रा समा थियो रो यो इसी एकदमे ठुलो चरका चरकी को बिसे बने को थियो तर अपनी देरेवटा इन्वार्मेंटल अग्वार्मेंटल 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 अग्वार्म मार्केट लीन शक्यो रविक्रम टेम्पो ब्यान वयको 6 मयना वित्रमा सफा टेम्पो को नम्मर 226 पाट बड़े र 618 बुग्यो पाच ओटा मैनिफेक्टरिंग कम्पनी र तीन से पचास मंदा देरे जाना बिजेस्मन रो एसमा लागी सोय का थिये जसमा साथ से पचास दान तेतीने ठुलो संख्या मा स्चुनोती अरुपनी अगाड़ी आओ दे थियो सरकार ले बिक्रम टेम्पो लगायातको अरुप गाड़ी अरबाठ करणा रुपय इंपोर्ट टैक्स को रुपमा पाई रहे को थियो सफा टेम्पो को राइज संगे सरकार लाए करणा रुपय को बेखतिया अरुप बाईको बैखतिया अरुप लेत अरुपायाा बाईकितया अरुपाय और बिक्रम टेम्पो बैण गर्दा टेक्स मालि करलाई जाता लाँजा मनी च współमंड में अध्रेक्टिव अफर ले आयो एदी उन्यरले पेट्रोल वा डीजेल पड़ा चल्ले अथवा एलपीजी ग्यास पड़ा चल्ले माइक्रो बस उन्यरे लियाया वने तेसपा 99% कॉस्टम टैक्स रा बैट माँ छूट दिने वने वने यो आफे मा योटा अनौठो डिशिजन ह किने की बिक्रम टेम्पो ले पोलुशन गर जमने इ माइक्रो बस अरले पन्त पोलुशन गरने वाला थिये माइक्रो बस को कैपासिटी यो टेम्पो को कैपासिटी वन्दा देरे थियो तेसेले अब उन्यरले देरे दाना मान छेलाई एक चोटी गाड़ी माँ चड़ा दो टुक टुक टेम्पो पनी संगे थियो र अब सरकार ले यो टुक टुक टेम्पो को इंपोर्ट मा पनी 99% कॉस्टम टैक्स र वैड मा छूट दिने वनियो LBG बाटा चलने यो टुक टुक टेम्पो पनी इन्वार्मन्ट फ्रेंडी उन्च अन्ने किसिमको अल्ला फईलिये को थियो सफा टेम्पो र ईवी ग्रुप लाए सपोर्ट गरने मांची अरले टुक टुक टेम्पो संगा आत्मी लायर पईलाने वड़ा थुलो गल्ती गरी सके शन यो अल्बीजी ग्यास पता चलने टुक टुक टेम्पो संग और के उटा फाइधा बनी थियो सरकार ले खाना पकोने ग्यास को निमती अठारा पसेंट सबसीडी दिये को थियो तर अब यो टुक टुक का ओनर अरे ले तियो सबसेडी मा पायेको गास लाये पनी आफनो गाडी मा चलोन थाले सो अब सफा टेम्पो ले एक जाना इना दुजाना संगा लड़नू परने भयो फुलो रा स्पेशियस माइक्रोबस रा डबल सबसेडी पायेको अलबीजी आला टुक टुक रा यो पची सफा टेम्पो ला योटा फाइनल ब्लो आयो सफा टेम्पो को पाठपूर्जा मा पाय रहेको बैट को सूट पनी सरकार ले कैंसल गरिदियो सफा टेम्पो को निम्ती लेआ एको कोंपोनेंट अरू उलेक्रोनिक बन्दा पनी अरू कामको निम्ती पनी प्रयक गरेगे कैंसल गर्यो ये श्लिट गरता सफा टेम्पो को मैनिफ्लेक्श्रिंग कोस्ट अजे बढ़ना गयो काशफार्णों मा अब अरू पॉब्लिक ट्रांस्पोर्ट को अप्शन आये संगी मोंगो सफार टेम्पो मा चण्डे मांचे को संख्यापनी गटना थालियो सफार टेम्पो को पसाड़े बयेका मांचे अरू रिलेटिबली यो इंडरस्ट्री मा नया थि उने अरू पसाड़ी रा बित्र उने पोल्टिक्स वारा के पनी जानकारी ने थिये न देरे जाना था यसले इंवार्मेंटलाई फाइदा हुँँच काशफार्णों को एर क्वाल्टी इंप्रोबुँच वनर मातरी यो इंडरस्ट्री मा आये का थिये रहे यो सबे पोल्टिक्स सुर्वात बिक्रम टेम्पो लाई कम्प्लिटली बैन गरने देही बयको थियो काशफार्णों मा एक किसीम को डीजल माफिया ने थियो जसले त्यो बिक्रम टेम्पो मातर नवाई र टैक्सी बस र और गाड़े उर पनी ओन गरतियो चो सफा टेम्पो ले बिक्रम टेम्पो लाई बैन गरे सांगे उने अरले सफा टेम्पो लाई आफनो औरो बिजनेस मा बनी खत्रा उनसक्ने मनने येधा थाले लुँट tsun्पा टेम्पो लांच गरदा उने अरले ये शलाए खत्रा गुरूप मा एरे गा थियो तरा अबाउनेर ले बविश्यमा एलेक्ट्रोनिक वेकल ले आफुलाई ठूलो समस्या परने देखी सवेगा थीए रा अबाउनेर ले सफार टेम्पो लाई अनेक आरोपलाऊन थाले सफार टेम्पो को बैट्री ले काष्ट्रोन नुमा बैट्री पोलचन उदेशा वन्ने अल्ला आयो बैट्री मा आमफूल लीड उन्छ रो यो बाईर नेजर मा एतिके गए बने एसले पक्कापनी ठूलो असर पार छ तरा एलेक्ट्रोनिक वेकल का स्टेक ओल्डर अरले आपुले एक्सपायड वाई को बैट्री लाई रामर संग राहे राखे रा 570 देखी साची रुप्या पर स्ट मा कवाडी लाई दी रहे को वने रा उनी अरले एसले रीसाइकल गर्नाग निम्ती इंडिया लीर जान थे थोरे के एक्सपायड वाई को बैट्री अरलाई चें वेरी उज गर्रा निपाल में चले राखी एको थियो टेकनिकल रूप मा इविले बैट्री पॉलिशन गरे वंदा पनी यो एकिसिम को पोलिटिकल स्टन्ट मात्र थियो तरा एशले सफा टेम्पो को एकदमे नेगिटिब इंप्रेशिन पर्ना थालियो रा एशको फाइदा लपीजी वाला टेम्पो टुक टुक ले लिना थालियो यो टेम्पो बाटा खासे दुआ नावने वाईबेशी एशले आफुलाए पोलिशन फ्री ओजस्तो प्रिजेंट गर्ना थालियो रा देरे जाना ले यो कुराब पत्याए तर बास्तम मा एलबीजी वाला टुक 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 रा अरू डीजेल बाटा अथा पेट्रोल बाटा चलले गाड़ी मा खासे केई पनी फरक ने थिये न सबे को पोलिशन उस्ते ने थियो बिक्रम टेम्पो अटायको जम्मा चो मैना पसी मेड 2000 मा एसको रिप्लेस्मेंट मा अठारा से वन्दा देरे गाड़ी वर आई सवेगा थिये सफा टेम्पो टुक टुक माइक्रो बस सबे बरी बराव थिये र अजे मिनी बस र ट्रोली बस पनी थियो एती देरे गाड़ी काटफांडग निम्ती ओवर सपलाई ने थियो तरह गवर्मेंटले कुने पनी लॉंग टॉम अब्जर्बेशन न गरे र सीदे तीन पांगरे गाड़ी लाई रिंग रोड मा रेजिस्टर ने करना न दिने वनियो जुन सफा टेंपो को प्राइमरी मार्केट थियो यो डिसिजन बाटड़ इंवर्मेंटलिस्टरू र डोनर एजेंची रू एक दमे देरे चीडिये डैनेस मेसी ले आफनो इंवर्मेंटल सेक्टर प्रोग्राम सपोर्ट एस पी आस ने रोकने दमकी दियो जस पाटड़ उसले नेपाल सरकारलाए आठ लाक डॉलर दिदे थियो एती देरे क्रिडिसिजम सरकारले सोन शकेन र यो डिसिजन करेको साथ देन बित्रने यो डिसिजन फेरी फीटता बनी लियो तरह एसको समय ना पची फेरी या ताद भी भागले काटफर्णों मा गाड़े को कैपासिटी बन्दा 35,000 देरे गाड़ी चावन ने निसकर्चा निकालियो र अब तीन पांगरे गाड़े मात रहे न चार पांगरे नया गाड़े को समयथ काटफर्णों मा रेजिस्ट्रेशन रोकी दियो जसको मतब अक्ट्रोबर 2000 बाट सफा टेम्पो को कम्पलीट प्रोड़क्शन रोकी यो अब कुणे पनी नया सफा टेम्पो को मैनिफाक्टर ने वहाए न जम्मा एक बर्षा पनी नपूग दे सफा टेम्पो पीक मा पूगए र तला जरी सहे को थियो प्राफिट अरुता पहं ले देखीने गटना शुरू हेशे हे को थियो सफा टेम्प को मेंटेनेंस खर्चपनी एकदमे महांगो थियो सफा टेम्प को ड्राइबर अरले एक्स्टा पईशा उठावनों गनिम्ती टोटल स्रीट बंदा देरे मान चेरू गाड़ी में आलना थाले जसले गर्दा बैटरी लाइफ मा समस्या आयो औरुप बिविन्दा पार्ट पूर्जा मा समस्या देखी न थाले पईशा बचावने चक्कर मा रेगुलरली प्रोपर मेंटेनेंस मनी बहाए न एक्टोनिक सामान लाइ प्रोपर मेंटेनेंस न गरे पची जन सानो समस्या थुलो वायर कम्प्लीटली बिग्रे ने अवस्तामा पुगियो प्राय सफा टेम्प को ड्राइबर अरुने त्यो सफा टेम्प को मालिक थिये न तेसेले उने अरले पनी प्रोफिट बढ़ान दी बैटरी मा देरे नाफा खाना थाले। सफा टेम्प रोए इलेक्ट्रोनिक वेकल को सपोर्टना बयका जत्य पनी गुरूप बरे थियो उने अरु एक साथ मिलेर लड़न को सट्टा अब एक आपस्पाने लड़ना थाले। एसले गरता पार्ट पूर्जा को क्वालिक पनी गट्टना थाले। दुई बर्षा चलनले बैटरी अरु अब एक बर्षा बाने बिग्रिना थाले। एती गाटा उन धाले बची टाइम मां बैंक मां पेमिन्ट पनी गर्रा मिले न। क्रिसी विकास बैंक मां सबेंदा न तिरेको लोनको अमांट सफाथ टेम्पो वाट थियो। अब स्लोली बैंक लिपनी एसमा राम्रसंग इंब्रेश्मेंट गरने चाहाई न। रर नौया लोन नौय संगे सफाथ टेम्पो को पाठ पूर्जाला चाहिने एक्स्टा फाइनसिंग कम्प्लिटली रोकियो। विस्तारे सफाथ टेम्पो को ड्राइवर अरले पनी एसमा मंदा अरू टुक टुक मा रा माइक्रोबस मा देरे फाइदा होने बन्दे तेता ती रा सर्णा धाले। न सरकार ले उन्हेर को एल्प गर्यो रा उन्हेर लाए सब्बोर्ट करने एंजियो रा इन्वर्मेंटलिस्ट ग्रूप पर ले उन्हेर करिम्ति केई गर्ना सक्यो। डिजेल माफियाले नेपालमा एलेक्रोनिक वेकल को अगाडीने एकिसलाई सक्सेस्पुली मारी दियो। रो यो संगेई नेपाल मा इलेक्ट्रोनिक वेहकल को यो सक्सेस्पुल एक्सपेरिमेंट पनी फेल खायो। आमी संगा सफा टेम्पो अहीले पनी छा जुन प्राय महिला चाला करले चला नुँँछ। रो बिगत को के ही समय मा इसलाइ फेरी पनी उठाऊने प्रयास पनी वहेको चाला तर ती प्रयास अरू इनफ वहेको चाला रो अहीले नेपाल मा इलेक्ट्रोनिक वेहकल को क्रीज बढ़ दे जादा मेरे दिमाग मा एई प्रश्णा हुचा कि त्मी बेलाने सफा टेम्पो सक अरु गाडी मा पनी आमें इलेक्ट्रोनिक मा गय एक वेहक्षी हुँन्थी वहला अनि अफ्कोर्स इलेक्ट्रोनिक वेकल का पनी समस्य आरू शह तर आमी अलि ठुलो पिक्चर एरू आमी बरशयनी जदी डीजेल पेट्रोल मा खर्चा गरचा हुच त्यो देरी गुना ब अनि कारफांडू वर्ल्ड के मोस्ट पॉल्टेट सिटी अरको लिस्ट मा जोड़ी को शा तरा फेरीपनी प्रसना तेही रांचा सफा टेमपो को एक्सपेरिमेंट सक्सेस भाय को वह की उन्थियो त्यों एक्सपेरिमेंट सक्सेस्फुली औरू गाडे मा सरेको वह की उन्थियो रा आज आमी काहां उन्थियो वला आज लाएती ने थैंक्यू सो मच पर वाचिंग और बेस और इस दे नेपली कमेंट